यह हमारी प्यारी सी मेड प्रीति, इसके चेहरे पर ढेर सारे pigmentation के दाग थे, नोज़ एरिया में और चिक्स एरिया में। इसका मानना है कि इसके फर्स्ट प्रेगनेंसी में ये दाग चेहरे पर उभर आए थे और, और एक आदत थी कि जब भी बाहर निकलती थी धूप में तो चेहरे को कवर नहीं करती थी। मैंने स्टडी स्टार्ट किया और इसके pigmentation दाग मिटाने में विद इन थ्री मंथ्स में बेस्ट रिजल्ट मिले, आप देख सकते हैं। ये दाग मिटाने के लिए सबसे फर्स्ट स्टेप थी कि इसे चेहरा कवर करने की मैंने आदत डाल दी। सेकंड में ये जैसे भी मेरे घर आती थी तो इसे मैंने एक सिरप पिलाया। बिल्कुल वन स्पून सिरप था, लेकिन ये बॉडी को डिटॉक्स करता है और स्किन को क्लियर करने में काफ़ी हेल्पफुल होता है। विद इन थ्री मंथ्स में इसके बेस्ट रिजल्ट मिले। थर्ड जो चीज़ थी तो ऐसी एक चीज़ मैंने एवरी डे इसे खाने के लिए बताई जिसमें विटामिन बी पाया जाता है और स्किन को क्लियर करने में हेल्प करती है। थर्ड स्टेप में एक आयुर्वेदिक स्टीम हमने इस पर यूज़ की वीक में टू टाइम। जैसे भी स्टीम लिया तो उसके बाद एक आयुर्वेदिक होममेड फेस मास्क हमने बनाया जो pigmentation के दाग को मिटाने में काफ़ी हेल्पफुल होते हैं। ये स्टेप बाय स्टेप किस प्रकार से ट्रीटमेंट हमने लिया वही मैं आपके साथ भी शेयर करूंगी, तो चलिए स्टार्ट करते हैं।
फर्स्ट स्टेप, कभी भी आप घर से बाहर निकलते हैं तो चेहरे को कवर करके ही, स्कार्फ बांध के ही बाहर निकलना है। सूर्य की जो किरणें होती है वो हमारे स्किन को डैमेज करती है और दाग की प्रॉब्लम बढ़ने लगती है, इसलिए फर्स्ट स्टेप हमेशा ध्यान में रखती है। अब देखते हैं सेकेंड स्टेप। सेकेंड स्टेप में हमें बनाना है one spoon homemade syrup. Syrup बनाने के लिए हमें एक मुट्ठी नीम के पत्ते चाहिए। इसे वॉश कर लेना है, मिक्सी जार में इसे ऐड कर देना है और थोड़ा सा पानी इसमें ऐड करेंगे। इसकी पेस्ट बना लेनी है। नीम के पत्ते जो होते हैं इसमें ढेर सारा विटामिन ई पाया जाता है जो हमारे चेहरे पर जो भी hyper pigmentation की प्रॉब्लम होती है उसे मिटाने में बेहद फ़ायदेमंद होता है। इसमें एंटी इन्फ्लामेटरी गुण पाए जाते हैं, एंटीऑक्सीडेंट गुण पाए जाते हैं जो हमारी स्किन को सॉफ्ट बना के रखता है। ये जो हमारी पेस्ट तैयार हो, हो जाती है इसे हमें छलनी की मदद से छान लेना है। हमें इसमें से सिरप मिल जाता है। ये सिरप जो बनता है इसमें हमें आधा स्पून शहद मिला देना है। शहद में ढेर सारे नेचुरल एंजाइम पाए जाते हैं जो हमारी स्किन को अंदर से मॉइस्चर करने का काम करते हैं। दोनों को अच्छे से फेंट लेना है और मॉर्निंग में एक स्पून खाली पेट इसे पी लेना है। हमारी मेड जैसे भी मॉर्निंग में मेरे घर पर नाइन बजे आ जाती है तो इसे मैं एक स्पून दे देती थी, तो इसके pigmentation, hyper pigmentation के दाग मिटाने में ये सिरप काफ़ी फ़ायदेमंद हुआ। थर्ड स्टेप में एवरी डे एक खीरा खाना है। खीरा में ढेर सारा विटामिन बी पाया जाता है, ए होता है, एंटीऑक्सीडेंट, एंटीबायोटिक और एंटीबैक्टीरियल गुण पाए जाते हैं जो हमारे स्किन को अंदर से मॉइस्चर बना के रखता है और स्किन की जो जलन होती है उसे मिटाने में और स्किन को अंदर से ठंडक देने में काफ़ी हेल्पफुल होता है। एवरी डे एक खीरा खाना ही है। फोर्थ स्टेप में आता है स्टीम, लेकिन स्टीम हमें एवरी डे नहीं लेना है, वीक में टू टाइम ही लेना है, लेकिन नॉर्मल स्टीम नहीं लेना है, इसमें नीम के पत्ते ऐड करने हैं। आपके पास स्टीमर है तो चार पांच नीम के पत्ते ऐड कर सकते हैं, स्टीमर नहीं भी है तो एक पॉट में पानी गर्म करके भी आप स्टीम ले सकते हैं।
ये जो नीम के पत्तों वाली स्टीम होती है वो हमारे रोम छिद्रों में जो भी धूल मिट्टी के कण होते हैं, बैक्टीरियाज होते हैं, उसे नष्ट करने में काफ़ी हेल्पफुल होती है। नॉर्मल स्टीम लेंगे उससे ज़्यादा दुगने स्पीड से हमें इसके रिजल्ट मिलते हैं। वीक में टू टाइम लेना है। अब देखते हैं फिफ्थ और लास्ट स्टेप। इसमें हमें बनाना है homemade face mask. Face mask आप जब भी अप्लाई करते हैं तो हमने जब भी स्टीम लिया है वीक में टू टाइम आप जब भी स्टीम लेंगे तब भी फेस मास्क को अप्लाई करना है। फेस मास्क बनाने के लिए हमें एक कटोरी में दो स्पून चावल का आटा लेना है जो स्किन के लिए बेहद फ़ायदेमंद होता है। नेक्स्ट इंग्रेडिएंट हम इसमें यूज़ करेंगे नटमग, जिसे जायफल भी कहा जाता है, जो हम स्वीट्स में हमेशा यूज़ करते हैं। ये रेडीमेड फॉर्म में मार्केट में मिल जाता है, लेकिन मैंने इसे जो प्योर होता है वो उसे ग्रेट कर लिया है और इसकी पाउडर बना ली है, जिससे हमें स्किन में ज़्यादा फ़ायदे मिलेंगे। इसलिए इसकी दो पिंच जो पाउडर होती है वो चावल के आटे में हमें मिक्स कर देना है। इसमें एक स्पून हमें दूध मिलाना है। अगर आपकी स्किन ड्राई है तो आप दूध मिला सकते हैं, ऑयली स्किन है तो रोज़ वाटर का यूज़ करना है। फोर्थ इंग्रेडिएंट के लिए हमें चाहिए एक खीरा। खीरे को हमें ग्रेट कर लेना है और इसमें से हमें रस निकालना है छलनी की मदद से। ये जो रस अलग से कटोरी में हमें निकाल लेना है और इसमें से दो स्पून या थ्री स्पून जैसे भी हमारी पेस्ट बन जाए इस प्रकार से खीरे का रस इस पर ऐड कर देना है और बचा हुआ जो खीरे का रस है वो हमें साइड में रख देना है, ये भी हमें यूज़ करना है। ये सभी चीज़ों को हमें अच्छे से फेंट लेना है और ये हमारा फेस मास्क बिल्कुल बनके तैयार है। इसे थोड़ी देर के लिए हमें साइड में रख देना है। फोर्थ स्टेप में हमने वीक में टू टाइम स्टीम लिया था। जब भी हम स्टीम लेते हैं उसी दिन हमें फेस मास्क चेहरे पर अप्लाई करना है। तो फेस मास्क चेहरे पर अप्लाई करने से पहले और स्टीम लेने के बाद हमें, हमने जो खीरे का रस निकाला है वो कॉटन बॉल की मदद से पूरे चेहरे पर हल्के हल्के टैप टैप करके चेहरे पर लगा लेना है इस प्रकार से। खीरे का रस चेहरे पर लगाने के बाद हमें जो हमने फेस मास्क बनाया है वो पूरे चेहरे पर अप्लाई करना है। जब भी हम चेहरे पर फेस मास्क अप्लाई करते हैं तो 20 मिनट्स के लिए इसे चेहरे पर लगा के रखना है, फिर बाद में इसे नॉर्मल पानी से वॉश कर लेना है। जब भी आप नॉर्मल पानी से चेहरे को वॉश करते हैं तो कोई भी सोप या फेस वॉश यूज़ नहीं करना है। आप अगर फेस फेस वॉश या सोप यूज़ करते हैं तो इसका जो इफ़ेक्ट आना चाहिए वो नहीं आएगा, इसलिए फोर आवर्स तक अब आपको कोई भी सोप या फेस वॉश यूज़ ना करें। तो फ्रेंड्स, ये फाइव स्टेप फॉलो करके प्रीति को जैसे बेस्ट रिजल्ट मिले दाग मिटाने में, अगर आपको भी मिलते हैं तो मुझे ज़रूर बताना है। स्वस्थ रहे, मस्त रहे, हेल्दी रहे। Thank you so much.